Hello and welcome everyone, मैं धीरज यादव आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। आज की अगर मैं बात करूं तो आज आप लोग अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं order and ranking. हिंदी की अगर हम बात करें तो हिंदी में हम इसे क्रम व्यवस्था के नाम से जानते हैं। अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर चैप्टर की तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यह बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर हो जाता है। न सिर्फ इस पर्पज से कि यहाँ पे हम लोग order and ranking के बारे में जानेंगे, बल्कि मैंने आपको बताया था कि हम लोग यहाँ पे बेसिक कॉन्सेप्ट डेवलप करते हैं रिगार्डिंग सिटिंग अरेंजमेंट, यानी कि हम लोग यहाँ पे सिटिंग अरेंजमेंट से रिलेटेड basic concepts के बारे में भी जानते हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को डायरेक्शन एंड डिस्टेंस से बताया था, जब हम लोग राइट टूवर्ड्स लेफ्ट की बात करते हैं, उसी प्रकार यहाँ पे हम लोग बात करेंगे पोजीशन से related, third to the right of, third to the left of, यानी कि यहाँ से जो हमारा सिटिंग अरेंजमेंट का बेसिक कॉन्सेप्ट है वो कहीं ना कहीं डेवलप होता हुआ आपको दिखाई देगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग यहाँ पे चैप्टर order and ranking. चलिए order and ranking की बात करें तो यहाँ पे कुछ बेसिक बातें हम लोग जान लेते हैं और उसके बाद हम लोग कॉन्सेप्ट वाइज यहाँ पे सीखने वाले हैं वन बाय वन। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ फॉर्मूले की तो हम लोग फॉर्मूला लिखेंगे ज़रूर, लेकिन जैसा कि मैंने कहा आपको कि यहाँ पे जो आपके कॉन्सेप्ट हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, यानी कि फॉर्मूले आपके हर जगह अप्लीकेबल नहीं होंगे। जैसे जैसे क्वेश्चंस का लेवल अप होगा वैसे वैसे कहीं ना कहीं आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करना आना चाहिए, तब जाकर के आप क्वेश्चंस को आसानी से क्या कर पाएंगे, सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम लोग पूरा पूरा रीजन जानने का प्रयास करेंगे, कोई भी फॉर्मूला लग रहा है तो वो डिराइव कैसे हुआ उसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं बेसिक बात करूं तो यहाँ पे हम लोग बात करते हैं दो छोर की, यानी कि हम लोग बात करते हैं किसकी, लेफ्ट एंड और राइट एंड की। हिंदी की अगर हम बात करें तो दायां छोर और इसे हम कहते हैं बायां छोर। क्लियर? यानी कि अगर हम बात करें जब हम किसी पर्सन की पोजीशन लेफ्ट हैंड से कंसीडर करेंगे तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट टू राइट मूव करेंगे। और जब हम किसी पर्सन की पोजीशन बताएंगे राइट हैंड से यानी कि दाहिने छोर से, तो हम क्या करेंगे, दाहिनी ओर से बाईं ओर क्या करेंगे, मूव ऑन करेंगे। ये हो गई पहली बेसिक बात। दूसरी बात अगर मैं करूं तो कई बार आपको यहाँ पे पोजीशन जो होगा यानी कि व्यक्तियों का जो स्थान होगा वो कई बार आपको ऊपर से और नीचे से यानी कि टॉप से और बॉटम से भी दिया गया होगा, तो वहाँ पे आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अगर हम बात करें यहाँ पे टॉप या फिर बॉटम की, यानी कि नीचे या फिर ऊपर की अगर हम बात करें तो करना कुछ नहीं है, आपको केवल और केवल लेफ्ट और राइट वाला कंसेप्ट ही क्या करना है, याद रखना है। यानी कि आपको क्या करना है, लेफ्ट और राइट करके भी इस प्रकार के क्वेश्चन को, यानी कि लेफ्ट और राइट के साथ ही क्या करोगे आप, इस प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे। और अगर फिर भी दिल नहीं मानता तो सॉल्व करने के बाद क्या करिएगा, कॉपी को घुमा लीजिएगा तो लेफ्ट वाला आपका टॉप नजर आने लगेगा और राइट वाला क्या नजर आने लगेगा, बॉटम नजर आने लगेगा। यानी कि दाहिना वाला आपका नीचे हो जाएगा और बायां वाला क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा। कोई भी चेंज आपके आंसर में नहीं होने वाला है। क्लियर? चलिए, ये हो गई पहली बेसिक बात। अगली यहाँ पे हम लोग बात करेंगे लेफ्ट प्लस लेफ्ट, फिर हम बात करेंगे राइट प्लस राइट, फिर हम बात करेंगे राइट प्लस लेफ्ट और फिर हम बात करेंगे लेफ्ट प्लस राइट के बारे में। हिंदी की अगर मैं बात करूं तो बाएं से बाएं जब हम बात करेंगे, जब कोई एक व्यक्ति क्या है, बाएं से उसकी पोजीशन दी गई है और दूसरा व्यक्ति उसके रेस्पेक्ट में क्या है, उसके बाईं ओर है, तो वैल्यू क्या हो जाती है, यहाँ पे वैल्यू हो जाती है आपकी माइनस, और किस एंड से निकलेगी यानी किस छोर से निकलेगी, तो आप बाएं छोर से उस दूसरे व्यक्ति की पोजीशन क्या कर सकते हैं, आसानी से निकाल सकते हैं घटा करके। कैसे घटाएंगे वो मैं यहाँ पे प्रैक्टिकल अभी बताने वाला हूँ। इसी प्रकार जब हम बात करते हैं दाएं छोर से किसी एक व्यक्ति की पोजीशन आपको पता हो और दूसरा व्यक्ति उसके रेस्पेक्ट में कहाँ हो, उसके दाहिनी ओर हो, तो वैल्यू क्या होती है, माइनस होके मिलती है, और किस छोर से मिलती है, तो मिलती है आपको दाहिने छोर से। इसी प्रकार जब किसी व्यक्ति की पोजीशन बाएं छोर से आपको पता हो और दूसरा व्यक्ति जो है उसके कहाँ बैठा हो, दाहिनी ओर बैठा हो, तो वैल्यू क्या हो जाती है, वैल्यू यहाँ पे प्लस होके मिलती है, और आंसर किस एंड से आता है, तो आंसर आता है आपका लेफ्ट हैंड यानी कि बाएं छोर से। इन द सेम वे जब किसी व्यक्ति की पोजीशन आपको दाहिने छोर से पता हो और दूसरा व्यक्ति उसके रेस्पेक्ट में लेफ्ट में बैठा हो, तो पोजीशन क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है, और किस एंड से आती है, तो आती है राइट हैंड यानी कि दाहिने छोर से। ये कुछ बेसिक बातें आपको नोट कर लेना है। यहाँ पे ये चीज़ें प्रैक्टिकल कैसे होती हुई दिखाई देंगी उसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे किसकी, लेफ्ट प्लस लेफ्ट की। चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे बाएं छोर से। जब हम बाएं छोर की बात करेंगे तो वैल्यू घटती है, कैसे घटती है, क्यों घटती है, सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे बिल्कुल प्रैक्टिकल सीखेंगे।
चलिए, हमने कहा व्यक्तियों की एक पंक्ति में ए का स्थान, हमने कहा व्यक्तियों की एक पंक्ति में ए का स्थान बाएँ छोर से कितना है, पंद्रहवां है। In a row of persons position of A is fifteenth from the left end. हमने कहा व्यक्तियों की एक पंक्ति में ए का स्थान बाएँ छोर से क्या है, पंद्रहवां है। और दूसरी इंफॉर्मेशन हमने दी B is sitting fifth to the left of A, यानी बी क्या है, ए के बाईं ओर पांचवें स्थान पर बैठा है। ठीक है, अब ए की पोजीशन आपको बाएँ छोर से पता थी और बी क्या है, ए के रेस्पेक्ट में बाईं ओर दिया गया है। तो ध्यान दीजिए अगर ये पंद्रहवां व्यक्ति है और बी की पोजीशन फिफ्थ है तो ये हो जाएगा पहला व्यक्ति, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा और पांचवा व्यक्ति कौन हो जाएगा, तो पांचवा व्यक्ति हो जाएगा आपका बी, जो कि ए के बाईं ओर पांचवें स्थान पर बैठा है। क्लियर। अब अगर यहाँ पे हम बात करें बी की पोजीशन की, कि बी की पोजीशन हम किधर से निकाल सकते हैं, तो बी की पोजीशन हम निकाल सकते हैं किधर से, लेफ्ट एंड से। और बी की पोजीशन कितनी हो जाएगी कि, तो यहाँ पे देखो ये अगर पंद्रहवां था तो इसके जस्ट पहले वाला कितना हो जाएगा, फोर्टीन्थ हो जाएगा, ये हो जाएगा थर्टीन, ये हो जाएगा ट्वेल्थ पोजीशन और ये हो जाएगा इलेवेंथ पोजीशन, और बी की पोजीशन कितनी आ जाएगी, टेंथ। किधर से आ जाएगी टेंथ, तो लेफ्ट हैंड से आ जाएगी टेंथ, यानी कि बाएँ छोर से कितनी आ जाएगी, दसवीं आ जाएगी। क्लियर। अब इसका यूज हम कहाँ करेंगे, तो इसका यूज हम लोग जब अल्फाबेटिकल एंड मिसलिनियस सीरीज पे आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं कि उस आप क्या करिए, एलिमेंट का पता लगाइए जो बाएँ छोर से तेईसवें एलिमेंट के बाईं ओर बारहवें स्थान पर है। तो आपको क्या करना होता है, पहले आप तेईस तक गिनते हो, फिर वहां से फिर वापस लौट के बारह तक आते हो। जबकि अगर मैं बात करूं ये कॉन्सेप्ट आप फॉलो करोगे तो तेईस और बारह का डिफरेंस ले लोगे, सिंपली कितना आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा। और लेफ्ट हैंड से आप ग्यारहवें एलिमेंट को क्या कर लोगे, आसानी से काउंट कर लोगे, यानी कि आपका टाइम भी क्या होने वाला है यहाँ पे, बचने वाला है। क्लियर। तो जब कभी भी हम क्या करेंगे, लेफ्ट से लेफ्ट की बात करेंगे तो पोजीशन आपको सिंपली क्या कर लेना है, घटा लेना है। जो आपको पोजीशन मिलेगी वो किस एंड से मिलेगी, तो वो मिलेगी आपको लेफ्ट हैंड यानी कि बाएँ छोर से। क्लियर। इसी प्रकार हम लोग बात करेंगे, जब हम बात करेंगे राइट से राइट के बारे में, जब कोई व्यक्ति क्या होगा, आपको कोई पोजीशन दी गई होगी किधर से, राइट हैंड से, यानी कि दाहिने छोर से। हमने कहा मान लेते हैं पोजीशन ऑफ, इसको मैं रिमूव कर रहा हूं, आते हैं वापस से उसी पेज पे। चलिए, जब हमने कहा किसी व्यक्ति की पोजीशन आपको कहां से दी गई हो, दाहिने छोर से दी गई हो। देखिए हमने कहा position of A is fifteenth from the right end, यानी कि ए की पोजीशन दाहिने छोर से कितनी है, पंद्रहवीं है। Clear. And B is sitting fifth to the right of A, यानी कि बी कहां बैठा है, ए के दाहिनी ओर पांचवें स्थान पर बैठा है। तो ध्यान दीजिए ये हो जाएगा पहला व्यक्ति, ये हो जाएगा दूसरा व्यक्ति, ये हो जाएगा तीसरा व्यक्ति, ये हो जाएगा चौथा व्यक्ति और ये हो जाएगा पांचवा व्यक्ति, जो कि कौन होगा, बी होगा।
अब अगर यहाँ पे हम बात करें बी की पोजीशन की तो ध्यान दीजिए, ये अगर पंद्रहवां व्यक्ति है तो इसके जस्ट पहले वाला हो जाएगा फोर्टीन, इसके पहले वाला हो जाएगा थर्टीन, इसके पहले वाला हो जाएगा बारहवां और ये हो जाएगा ग्यारहवां और इसकी पोजीशन कितनी आ जाएगी टेंथ। टेंथ किधर से मिलेगी तो टेंथ मिलेगी हमें राइट हैंड से, यानी कि जब किसी पर्टिकुलर एलिमेंट, किसी पर्टिकुलर पर्सन की पोजीशन आपको दाहिने छोर से पता हो और उसके रेस्पेक्ट में हम किसी दूसरे व्यक्ति की बात कर रहे हैं जो कि कहाँ उसके दाहिनी ओर हो, तो आपको क्या कर लेना, सिंपली वैल्यू घटा देना है और दूसरे व्यक्ति की पोजीशन आपको मिल जाएगी। किधर से मिल जाएगी तो दाहिने छोर से मिल जाएगी। क्लियर। चलिए अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे लेफ्ट प्लस राइट की, यानी कि अभी तक हम लोगों ने बात कर ली किसके किसके बारे में, राइट प्लस राइट की। अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे लेफ्ट प्लस राइट की। जब हमने कहा in a row of persons position of A is tenth from the left end, व्यक्तियों की एक पंक्ति में ए का स्थान बाएं छोर से कितना है, दसवां है, and B is sitting fifth to the right of A, और बी जो है वो क्या है, ए के दाहिनी ओर पांचवें स्थान पर बैठा है, यानी कि ए और बी की बात करें तो इनके बीच में चार व्यक्ति होंगे और फिर पांचवा व्यक्ति कौन हो जाएगा, बी। अब यहाँ पे अगर हम बात करें पोजीशन ऑफ बी की तो देखिए ये दसवां व्यक्ति था, तो इसके बाद वाले की बात करें तो ये हो जाएगा ग्यारहवां, बारहवां, तेरहवां, चौदहवां और ये हो जाएगा आपका फिफ्टींथ। और बात करें किस एंड से ये पंद्रहवां होगा तो क्लियरली आप देख सकते हैं किस छोर से होगा, बाएं छोर से पंद्रहवां व्यक्ति हो जाएगा। क्लियर। और लास्ट वन हम लोग यहाँ पे बात करेंगे राइट से लेफ्ट की। तो हमने कहा in a row of persons position of A is fifteenth from the right end, व्यक्तियों की एक पंक्ति में ए का स्थान दाहिने छोर से कितना है, पंद्रहवां है, and B sitting fifth to the left of A. B कहाँ बैठा है, ए के बाईं ओर पांचवें स्थान पर बैठा है, तो ये हो जाएगा बी। यानी कि हम दाहिनी ओर से आए तो ए मिला पंद्रहवां व्यक्ति, तो ये क्या हो जाएगा सोलहवां व्यक्ति, सत्रहवां व्यक्ति, अठारहवां व्यक्ति, उन्नीसवां व्यक्ति और बीसवां व्यक्ति। यानी कि हम बी की बात करें तो बी की पोजीशन कितनी हो जाएगी, ट्वेंटियथ हो जाएगी। किधर से हो जाएगी तो राइट एंड से हो जाएगी। क्लियर। इसको बताने का मेन मोटिव क्या था, अगर आपको बोल देगा position of A is seventy six from the left end and B is sitting twenty six position from the to the left of A, तो क्या करोगे यहाँ पे, यहाँ पे आपको सिंपली क्या कर देना है, छिहत्तर तक डंडियां नहीं खींचोगे और उसके बाद बीस इसमें से छब्बीस इसमें से आप क्या करोगे, डंडियां खींच के नहीं घटाने जा रहे हो, सिंपली जो वैल्यू दी है उसको क्या करोगे आप माइनस कर दोगे, आपको आंसर मिल जाएगा किधर से, लेफ्ट एंड से। क्लियर। तो ये हो गई आपकी दूसरी इंपॉर्टेंट बात, यानी कि जो आपको क्या कर लेना था, नोट करके लिख लेना था। सारे ही यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, कॉन्सेप्ट्स को रिलेट करते हुए चलेंगे। जो जो मैं आपको इंपॉर्टेंट बातें बता करके नोट करा रहा हूँ उसको आप लोग क्या करोगे, नोट करते हुए चलोगे। चलिए अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे अगले इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की, जो कि क्या है, नोट करके इसको भी आप लोग यहीं पे लिख लो।
One person equals to one position. एक व्यक्ति का मतलब क्या होता है, एक पोजीशन होता है। यानी कि अगर हम व्यक्तियों की संख्या की बात करें तो जितनी पोजीशन होगी उतने व्यक्ति होंगे, या कह सकते हैं जितने व्यक्ति होंगे उतनी ही क्या होगी, पोजीशन होगी। ठीक है, एक व्यक्ति बराबर एक स्थान। हिंदी में भी लिख लो भाई, हिंदी वालों को बहुत शिकायत रहती तो लिख लो एक व्यक्ति बराबर एक स्थान। ठीक है, चलिए अब हम लोग यहाँ पे आते हैं कॉन्सेप्ट वन पे, यानी कि इस प्रकार के जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, कितने टाइप के क्वेश्चन बनते हैं कॉन्सेप्ट वन में, क्या अप्रोच हमारा होना चाहिए, क्या यहाँ पे फॉर्मूले लगने वाले हैं, क्या यहाँ पे हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करके कैसे आसानी से क्वेश्चंस का आंसर निकाल सकते हैं, सारी बातों को हम लोग यहाँ पे सीखेंगे। क्लियर? चलिए, तो सबसे पहले आपको दिया गया है व्यक्तियों की एक पंक्ति में एक्स की स्थिति बाएं छोर से पच्चीसवीं है। तो सबसे पहले हम जो यहाँ पे सीखेंगे वो सीखेंगे स्ट्रक्चर ड्रॉ करना, जो कि क्या है सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपका फैक्टर होने वाला है आपके पूरे के पूरे order and ranking चैप्टर में। अगर आपने यहाँ पे स्ट्रक्चर ड्रॉ करना सीख लिया, क्वेश्चन कैसा भी हो, कितना भी टिपिकल हो, आप क्या कर सकते हैं, आसानी से क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। तो ठीक है, तो सीखना क्या है यहाँ पे अपने को, स्ट्रक्चर ड्रॉ करना। चलिए, तो स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है in row of persons position of X is twenty fifth from the left hand, यानी कि हम क्या करेंगे यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनाएंगे और यहाँ पे अगर हम बात करें एक्स की तो एक्स की पोजीशन लेफ्ट हैंड से कितनी दी हुई है, ट्वेंटी फिफ्थ, बाएं छोर से कितना दिया हुआ है, पच्चीसवां। आगे अगर हम बात करें while seventeenth from the right hand, जबकि हम बात करें इसी एक्स की, जबकि दाएं छोर से कितनी है, सत्रहवीं है, यानी कि इसी एक्स की अगर हम बात करें तो यही एक्स आपका राइट हैंड से कितना है, सेवनटीन्थ है। क्लियर, राइट हैंड से ये सेवनटीन्थ है और लेफ्ट हैंड से कितना है, ट्वेंटी फिफ्थ है। अब यहाँ पे आपको बताना है पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या, यानी कि पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति बैठे हैं, जो कि सबसे इजी आपका यहाँ पे क्वेश्चन, यानी कि अगर हम बात करें कॉन्सेप्ट वन की तो इजीएस्ट क्वेश्चन आप यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं। क्लियर, और इसी इजीएस्ट क्वेश्चन को आप यहाँ पे सॉल्व करते करते क्या करते हैं, सबसे डिफिकल्ट बात अपने दिमाग में बैठा लेते हैं और जो कि पूरे के पूरे order ranking के कॉन्सेप्ट में आपके दिमाग में बैठी होती है और हर जगह आप क्या करते हैं उसी को अप्लाई करते हैं और वो बात क्या है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो देखिए क्या आपके साथ भी ऐसी समस्या होती है, अगर होती है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए <clears throat> तो अगर हम बात करें यहाँ पे हमें कुल व्यक्तियों की संख्या निकालनी है, ठीक है, तो कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, इससे पहले मैं इसकी बात करूं, यहाँ पे हम बात कर लेते हैं फॉर्मूले की, जो कि सबसे टिपिकल कॉन्सेप्ट हमारे दिमाग में बैठ जाता है और वो हम क्या करते हैं पूरे के पूरे order ranking चैप्टर में कहीं भी बिना रीजन जाने अप्लाई करते हैं। और वो बात क्या है, तो हम लोग यहाँ पे रट लेते हैं T equals to L plus R minus one. यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे कुल व्यक्तियों की संख्या या टोटल जो है वो बराबर होता है किसके, बाएं से पोजीशन प्लस दाहिने छोर से पोजीशन और माइनस एक। क्लियर? ये आप क्या कर लेते हो, रट लेते हो। और यहाँ वाला जो माइनस है ना वो आपके दिमाग में ऐसा बैठता है कि कहाँ माइनस करना है, कहाँ प्लस करना है, क्यों करना है, इट डजेंट मैटर। हम क्या करते हैं, कहीं भी माइनस कर देते हैं, कहीं भी प्लस कर देते हैं। ठीक है, ये चीज़ आपके दिमाग में बैठ जाती है। हालांकि फॉर्मूले की तो हम बात करेंगे ही करेंगे, लेकिन यहाँ पे बेसिक अप्रोच आप देखिए कि एक्चुअल में ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है। क्या हम यहाँ पे माइनस करेंगे तो ही आंसर निकलेगा, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। ध्यान दीजिए, यहाँ पे मल्टीपल अप्रोच बताऊंगा, बिल्कुल बेसिक से हम लोग सीखेंगे। अगर हमने कहा x की पोजीशन बाएं छोर से कितनी है, 25वीं है, यानी कि x के पहले कितने व्यक्ति होंगे, तो हम कह सकते हैं x के पहले होंगे कितने व्यक्ति, 24 व्यक्ति, और इसके बाद आया x, यानी कि x की पोजीशन कितनी हो गई, 25वीं हो गई। यहाँ तक क्लियर। फिर हमने कहा x की पोजीशन राइट हैंड से कितनी थी, 17वीं थी, इसका मतलब x के बाद अगर हम बात करें कितने व्यक्ति होंगे तो डेफिनेटली x के बाद 16 व्यक्ति होंगे, तभी उधर से हम पहले 16 व्यक्तियों को गिनते हुए आए और फिर नंबर आया x का, तो x की पोजीशन कितनी होगी, सेवनटीन्थ। क्लियर। अब यहाँ पे अगर हम बात करें कुल व्यक्तियों की संख्या की, तो 24 व्यक्ति हमें इधर मिल गए, 16 व्यक्ति हमें इधर मिल गए, यानी कि हो गए कितने, 40 व्यक्ति। और फिर एक बंदा आपका बचा कौन, x बचा, यानी कि x को भी हम जोड़ दें तो आंसर कितना हो जाएगा, 41, यानी कि पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, 41, यानी कि 41। तो मैंने क्या किया, मैंने तो यहाँ पे जोड़ा, मैंने 24 लिया, 16 लिया और एक मैंने क्या किया, जोड़ा, लेकिन फॉर्मूले में आपको एक घटा के मिल रहा है। दूसरा तरीका क्या था कि यहाँ से बाएं छोर से आए तो x तक हमें मिल गए कितने व्यक्ति, 25 व्यक्ति, और इसके बाद अगर हम बात करें तो कितना व्यक्ति है, तो इसके बाद है 16 व्यक्ति, यानी कि 25 और 16 जोड़ोगे तो 41 हो गया। ना कुछ जोड़े ना कुछ घटाए तो भी आंसर आ गया। या फिर आप कर सकते थे कि दाहिने छोर से आए तो x की पोजीशन हो गई कितनी, 17, और x के पहले कितने व्यक्ति हो गए, 24, तो 17 और 24 को हम जोड़ देंगे तो भी आंसर आ जाएगा कितना, 41। ना कुछ हमने जोड़ा ना कुछ हमने घटाया और आंसर आ गया। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे फिंगर्स की, ठीक है, अगर इन फिंगर्स में मैं बोलूँ इस वाली फिंगर की पोजीशन राइट हैंड से कितनी है, राइट हैंड से इस फिंगर की पोजीशन कितनी है, तो आप बताएंगे कि राइट हैंड से इस फिंगर की पोजीशन कितनी है, 3। और अगर मैं पूछूं लेफ्ट हैंड से इस फिंगर की पोजीशन कितनी है, तो आप देखेंगे 1 2 3, लेफ्ट हैंड से भी कितनी है, 3।
जबकि उंगलियां कितनी हैं हाथ में, उंगलियां हैं पांच, इधर से तीन और इधर से भी तीन। लेकिन ध्यान दीजिए कि यहाँ पे इस उंगली की काउंटिंग कितनी बार हो रही है, दो बार हो रही है। एक ही फिंगर की काउंटिंग हम राइट हैंड से भी कर रहे हैं और लेफ्ट हैंड से भी कर रहे हैं, यानी कि इसकी काउंटिंग हो रही है दो बार। इसलिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे माइनस वन करते हैं, यानी कि लेफ्ट हैंड से पोजीशन हो गई तीन प्लस राइट हैंड से पोजीशन हो गई तीन और माइनस वन कर दोगे तो क्या आ जाएगा, पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या, यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो टोटल आपको फिंगर्स का यहाँ पे नंबर मिल जाएगा। ठीक है, चलिए तो ध्यान दीजिए यहाँ पे आपको नोट करके क्या लिख लेना है। क्वेश्चन आपका कैसा भी हो, कॉन्सेप्ट कोई भी हो, टाइप कोई भी हो, अगर हम बात करेंगे order and ranking की, किसी भी क्वेश्चन में आपको एक व्यक्ति की पोजीशन अगर दोनों छोर से प्राप्त होती है तो वहां पे आप क्या कर सकते हैं, आसानी से पंक्ति में बैठे कुल व्यक्तियों की संख्या निकाल सकते हैं। यानी कि लेफ्ट हैंड से पोजीशन प्लस राइट हैंड से पोजीशन माइनस क्या कर दोगे, वन कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, पंक्ति में बैठे कुल व्यक्तियों की संख्या मिल जाएगी। क्वेश्चन कैसा भी हो, टाइप कोई भी हो, कॉन्सेप्ट कोई भी हो, अगर आपको एक ही पंक्ति में एक व्यक्ति की पोजीशन राइट हैंड से भी मिल जाती है और लेफ्ट हैंड से भी मिल जाती है तो आप क्या कर सकते हैं, पंक्ति में बैठे कुल व्यक्तियों की संख्या निकाल सकते हैं। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कितने प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं। इसको मैं रिमूव कर रहा हूं। यहाँ पे आपसे तीन प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो एक तो होगा जब आपको क्या दे दिया जाएगा, व्यक्ति की पोजीशन बाएं छोर से दे दी जाएगी और दाहिने छोर से दे दी जाएगी, तो आपसे पूछ लेगा कुल व्यक्तियों की संख्या। दूसरा अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको कुल व्यक्तियों की संख्या दे दी जाएगी और व्यक्ति की पोजीशन दे दी जाएगी राइट हैंड से, तो पूछ लिया जाएगा लेफ्ट हैंड से, यानी कि कुल व्यक्तियों की संख्या आपको दे दी गई है। मान लेते हैं आपको कुल व्यक्तियों की संख्या दे दी गई कितनी, हमने कहा एक पंक्ति में बीस व्यक्ति हैं और उस पंक्ति में एक ही पोजीशन राइट हैंड से कितनी है, हमने कहा पंद्रहवीं है। एक ही पोजीशन दाहिने छोर से कितनी है, पंद्रहवीं है, तो आपको बताना है बाएं छोर से एक ही पोजीशन कितनी होगी। तो ध्यान दीजिए यहाँ तक आए पंद्रह हो गए तो डेफिनेटली इसके बाद कितने व्यक्ति होंगे, इसके बाद पांच व्यक्ति होंगे। और जब हम गिनती इधर से करेंगे तो पहले इन पांच व्यक्तियों को गिनेंगे, उसके बाद नंबर आ जाएगा एक का, यानी कि एक ही पोजीशन कितनी हो जाएगी, छठवीं हो जाएगी। इसी प्रकार अगर हमने कहा बीस व्यक्तियों की एक पंक्ति में एक ही पोजीशन लेफ्ट हैंड से कितनी है, तेरहवीं है, और आपको बताना है राइट हैंड से एक ही पोजीशन कितनी होगी, तो हमें पता है तेरह के बाद कितने व्यक्ति होंगे, सात व्यक्ति होंगे। और जब हम दाहिनी ओर से गिनते हुए आएंगे तो पहले किसका नंबर आएगा, तो पहले नंबर आएगा इन सात व्यक्तियों का, फिर नंबर आएगा एक, यानी कि एक ही पोजीशन कितनी हो जाएगी, आठवीं हो जाएगी। इसी को अगर आप फॉर्मूले पे क्या करते हैं, एप्लीकेबल करते हैं, तो क्या होता है, T equals to L plus R minus one. तो टोटल आपको दिया था कितना, बीस, लेफ्ट हैंड से पोजीशन कितनी दी थी आपको, तेरह, राइट हैंड से आपको निकालना था और फिर क्या कर देना था, माइनस वन।
माइनस वन को इधर ले आओगे तो कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। इक्कीस माइनस क्या कर दोगे, तेरह कर दोगे, बराबर किसके आ जाएगा, आर के आ जाएगा, यानी कि वैल्यू कितनी आ जाएगी, आठ आ जाएगी। क्लियर। इसी प्रकार यहाँ पे अगर मैं बात करूं कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी दी थी, बीस दी थी। चलिए कुल व्यक्तियों की संख्या दी थी बीस। फिर यहाँ पे आपको दिया गया था राइट हैंड से पोजीशन, राइट हैंड से पोजीशन कितनी दी गई थी, पंद्रह। तो यहाँ क्या लिखेंगे हम, L plus fifteen minus one, ठीक है, माइनस वन को इधर लाओगे तो कितना हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, यानी कि इक्कीस हो जाएगा। फिर यहाँ पे क्या कर दोगे आप, माइनस कर दोगे पंद्रह, बराबर किसके हो जाएगा, एल के, और एल की वैल्यू यहाँ पे कितनी मिल जाएगी, सिक्स। क्लियर। तो फॉर्मूला वॉर्मूला आपको लगाने की आवश्यकता नहीं, आपको केवल क्या करना है, स्ट्रक्चर ड्रॉ करना सीखना है। ठीक है, तो कॉन्सेप्ट वन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको तीन प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। चलिए, तो मैंने बाकी के दो प्रकार के क्वेश्चन आपको बता दिए, जो कि आपको यहाँ पे फटाफट से सॉल्व करके आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। वीडियो आप जब भी देखो कम से कम पार्टिसिपेट करते रहो, ठीक है। कमेंट ठीक है, मैं मान रहा हूँ कि चलो आप लाइव नहीं जुड़े हो, आपके पास वीडियो है, लेकिन अगर आप वीडियो को सीरियसली देख रहे हो, प्रॉपर नोट्स नोट्स वगैरह बना रहे हो, तो कम से कम आपका पार्टिसिपेशन होना चाहिए। आप क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में एटलीस्ट कमेंट करके बताएंगे। और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, कम से कम लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे हम अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन आपको आंसर बताना है, मैंने बता दिया कैसे यहाँ पे आंसर निकलेगा। तो दिया है तेईस व्यक्तियों की एक पंक्ति में एक स्थान कितना है, पंद्रहवां है। तो एक के बाद कितने बच जाएंगे बताओ, आठ व्यक्ति बचेंगे, यानी कि अगर हम बात करें पोजीशन की तो कितनी हो जाएगी, नाइन्थ हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, नाइन्थ। नेक्स्ट आपका जो यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन बनता है कॉन्सेप्ट वन में, थर्टी वन पर्सन एक ही पोजीशन कितनी है, नाइनटीन फ्रॉम द राइट है, आपको कहाँ से बतानी है, लेफ्ट से बतानी है। तो उन्नीस के बाद कितने व्यक्ति बचेंगे, बारह, यानी कि जब आप काउंटिंग करोगे तो कितना आ जाएगा आंसर, पहले बारह व्यक्तियों को गिनोगे फिर आएगा किसका नंबर, एक आएगा, यानी कि आंसर कितना हो जाएगा, तेरह। प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे। If you are sixteenth in a queue starting either end, ठीक है, यानी कि आप एक कतार एक कतार में किसी भी दिशा से, चलिए यदि आप एक कतार में किसी भी दिशा से गिनने पर सोलहवें स्थान पर हैं तो पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं, यानी कि आपको चाहे मैं लेफ्ट से गिनूं चाहे राइट से गिनूं, अगर आप सोलहवें स्थान पर हैं, जैसे कि मैंने इसको राइट से गिना तो भी तीन, लेफ्ट से गिना तो भी तीन, लेकिन फिंगर्स कितनी, पांच, यानी कि दोनों का डबल करके माइनस वन। तो यहाँ पे सोलह सोलहवां है किधर से, लेफ्ट से भी सोलहवां है, राइट से भी, तो यानी कि सोलह का डबल हो गया बत्तीस, माइनस एक कर दोगे तो कितना आ जाएगा इकतीस, माइनस एक क्यों कर रहे हैं, क्योंकि एक ही व्यक्ति की काउंटिंग कितनी बार हो रही है, दो बार हो रही है, यानी कि आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे पूछा है Amit rank 17 from the top and 13 from the bottom. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 17 फ्रॉम द कितना हो गया, लेफ्ट हो गया, और 13 फ्रॉम द कहाँ से हो गया, राइट से हो गया। अब दिल ना माने तो इसको घुमा लोगे तो इसको घुमा लोगे तो ये इस तरीके से नजर आएगा। ये हो जाएंगे आपके मिस्टर अमित, सेवनटीन्थ इधर से हो जाएंगे और थर्टीन्थ इधर से हो जाएंगे। तो 17 और 13 जोड़ोगे तो कितना हो गया, 30, माइनस क्या कर देना था 1, तो कितना हो जाएगा 29, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा यहाँ पे, करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए बात करेंगे अब हम लोग यहाँ पे अगले कॉन्सेप्ट की, यानी कि कॉन्सेप्ट नंबर 2, जो अगले प्रकार का यहाँ पे आपका प्रश्न बनता है। अगले प्रकार के अगर हम प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे हम लोग दो व्यक्तियों की बात करेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं यहाँ पे आप लोगों को लिखाऊंगा, फॉर्मूले भी बताऊंगा, लेकिन फॉर्मूला यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट है आपका क्या, स्ट्रक्चर ड्रॉ करना, इस पे आपको विशेष ध्यान देना है। चलिए तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं 40 व्यक्तियों की एक पंक्ति में एक की स्थिति बाएं छोर से 18वीं है, तो कुल व्यक्ति कितने हैं, तो कुल व्यक्ति हैं 40। एक की स्थिति की अगर हम बात करें बाएं छोर से तो एक की स्थिति कितनी है बताओ, तो एक की स्थिति यहाँ पे दिया हुआ कितनी, 18वीं है, यानी कि एटीन्थ है। किधर से है, तो लेफ्ट से है। बंदा कौन है, तो ए। फिर यहाँ पे आपको दिया गया है बी की स्थिति दाहिने छोर से कितनी है, फोर्टीन्थ है, यानी कि बी की पोजीशन हम राइट हैंड से लेंगे तो कितनी है, फोर्टीन्थ है। प्रश्न ये उठता है बताओ कि बी जो है वो ए के राइट में बैठेगा या बी कहीं ए के लेफ्ट में बैठेगा। सबसे पहला प्रश्न तो ये उठता है। यानी कि अगर मैं बात करूं तो इसके दो केसेस यहाँ पे, दो केसेस यहाँ पे बनते हुए दिखाई देते हैं। एक तो ये दिखाई देता है कि बी को हम इधर कहीं बैठा लें, यानी कि ये हो गया बी, और बी की पोजीशन की बात करें तो कितना दिया गया है, fourteen from the right. Clear. और दूसरी जो इसकी कंडीशन बनती है वो ये बनती है कि ये हो गया आपका ए और ये हो गया बी, यानी कि ओवरलैपिंग का केस। इसकी पोजीशन की बात करें तो ये हो गया एटीन्थ और इसकी पोजीशन की बात करें तो ये हो गया फोर्टीन्थ। यानी कि अगर इसको मैं स्ट्रक्चर नंबर 1 मान लूँ और इसको स्ट्रक्चर नंबर 2 मान लूँ तो सबसे पहला सवाल तो ये उठता है कि स्ट्रक्चर नंबर 1 यहाँ पे सही होगा कि स्ट्रक्चर नंबर 2, यानी कि हमें कौन सा स्ट्रक्चर यहाँ पे फॉलो करना है, सबसे पहला सवाल तो ये उठता है। क्लियर। तो यहाँ पे हम लोग फटाफट से नोट करके लिखेंगे। देखो मैं इंग्लिश में यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, हिंदी में मैं यहाँ पे बोल दे रहा हूँ, तो जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं इंग्लिश में लिखना चाहो तो इंग्लिश में लिख सकते हो, हिंदी में लिखना चाहो तो हिंदी में लिख सकते हो। ठीक है, तो लिखेंगे हम लोग यहाँ पे फटाफट से। चलिए When total number of persons are greater than A plus B, then number of persons sitting between sitting between A and B is equal to T minus A plus B. Clear? चलिए हिंदी में अगर हम बात करें तो जब कुल व्यक्तियों की संख्या क्या हो, ए तथा बी के योग से अधिक हो। लिखेंगे हम लोग यहाँ पे, जब कुल व्यक्तियों की संख्या क्या हो, ए तथा बी के योग से अधिक हो, तो जब कुल व्यक्तियों की संख्या ए तथा बी के योग से अधिक हो तो ए तथा बी के मध्य बैठे व्यक्तियों की संख्या बराबर होगी। तो ए तथा बी के मध्य बैठे व्यक्तियों की संख्या बराबर होगी तो किसके बराबर होगी, T minus A plus B, यानी कि टोटल में से आपको क्या कर लेना था, ए और बी को घटा लेना था। क्लियर? इतनी बात यहाँ पे आप लोग फटाफट से नोट करके लिखेंगे। और अब तक यहाँ पे आपको पता चल गया होगा कि कौन सा वाला हमें क्या करना है, स्ट्रक्चर फॉलो करना है। क्लियर? चलिए, तो अगर हम बात करें यहाँ पे स्ट्रक्चर हम कौन सा फॉलो करेंगे तो ध्यान दीजिए, जब हमने कहा कितने व्यक्ति हैं तो कुल व्यक्ति हैं चालीस, कुल व्यक्ति थे कितने, चालीस। हमने कहा ए की पोजीशन कितनी है, अट्ठारहवीं है, किधर से अट्ठारहवीं है तो बाएँ छोर से अट्ठारहवीं है, तो ये हो गया आपका ए, और ए की पोजीशन बाएँ छोर से कितनी हो गई, अट्ठारहवीं हो गई। अब कुल व्यक्ति चालीस थे, ए की पोजीशन अट्ठारहवीं हो गई, तो ए के बाद कितने व्यक्ति बचेंगे, तो ए के बाद व्यक्ति बचेंगे कितने, बाईस। और ये बताओ बी की पोजीशन राइट हैंड से कितनी दी हुई है, तो बी की पोजीशन आपको दाहिने छोर से दी गई कितनी, फोर्टीन्थ, यानी कि व्यक्ति बचे हैं बाईस और बी की पोजीशन केवल और केवल कितनी, फोर्टीन्थ है, तो डेफिनेटली बी कहाँ होगा, ए के राइट में, यानी कि ए के दाहिनी ओर कहीं होगा। और यहाँ पे अगर हम बात करें बी की पोजीशन की, तो बी की पोजीशन कितनी थी, फोर्टीन्थ था राइट से, यानी कि अगर हम बात करें बी के पहले कितने व्यक्ति होंगे इधर, तो बी के पहले हो जाएंगे इधर तेरह व्यक्ति। और अगर हम बात करें ए की पोजीशन अट्ठारह है, ए के पहले कितने व्यक्ति हो जाएंगे इधर, तो ए के पहले हो जाएंगे सत्रह व्यक्ति। तो आपको समझ में आ गया होगा कि केस हम कौन सा फॉलो करेंगे। यहाँ पे पहला वाला केस फॉलो करेंगे, दूसरा वाला केस फॉलो नहीं करेंगे। यानी कि जब कभी भी आपको क्या दिया हो, कुल व्यक्तियों की संख्या ए तथा बी के योग से अधिक दी गई हो, तो यहाँ पे आपका पहला वाला केस फॉलो होगा। और यहाँ पे हम बात करें कॉन्सेप्ट की, तो मान लेते हैं ये एक थ्रेड है, यहाँ पे एक पॉइंट हमने लगाया, यहाँ पे दूसरा पॉइंट हमने लगाया, और आपसे मैंने पूछा इनके बीच की लंबाई क्या होगी, तो आपने क्या किया, कैंची उठाई, इसको यहाँ से काट दिया और इसको यहाँ से काट दिया, जो बच जाएगा वही क्या होगा, बीच के थ्रेड की यानी कि बीच के धागे की क्या हो जाएगी, लंबाई हो जाएगी। क्लियर। उसी प्रकार यहाँ पे अगर हम बोल रहे हैं चालीस व्यक्ति हैं तो अट्ठारह व्यक्ति इधर से हम हटा दें और चौदह व्यक्ति इधर से हटा दें, तो ऑब्वियस सी बात है जो बीच में व्यक्ति होंगे वही हमें यहाँ पे मिल जाएंगे। यानी कि टोटल में से हम क्या करेंगे, ए और बी को माइनस कर देंगे, यानी कि अट्ठारह और चौदह की बात करें तो कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। माइनस कर दें तो बीच में कितने व्यक्ति हो जाएंगे, आठ व्यक्ति हो जाएंगे। क्लियर। दूसरा तरीका इसका क्या है, चलिए बात कर लेते हैं दूसरे तरीके की। तो अगर मैं दूसरे तरीके की बात करूं तो देखो इन सत्रह व्यक्तियों से अपना कोई भी लेना देना नहीं है, क्योंकि हमें चाहिए बीच की वैल्यू। इन तेरह व्यक्तियों से भी अपना कोई लेना देना नहीं है, यानी कि सत्रह और तेरह की बात करें तो हो गए कितने, तीस व्यक्ति, यानी कि इन तीस व्यक्तियों से अपना कोई भी लेना देना नहीं था आंसर निकालने के लिए। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो ए से भी कोई लेना देना नहीं है और बी से भी कोई लेना देना नहीं है। क्यों? क्योंकि हमको बोला है ए तथा बी के मध्य बैठे व्यक्तियों की संख्या, तो इन दो व्यक्तियों को भी हम हटा देंगे। किसमें से हटाएंगे, तो हम हटाएंगे इन सबको किसमें से, चालीस में से। तो चालीस में से हमें कितना हटाना पड़ेगा, तो चालीस में से हमें हटाना पड़ेगा कितना, बत्तीस, यानी कि यहाँ पे अगर हम वैल्यू की बात करें तो कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। क्लियर, आंसर कितना आ जाएगा, आठ। चलिए ये तो हो गया पहला प्रकार। अब हम बात करेंगे इसके दूसरे प्रकार की। दूसरे प्रकार की बात करें तो अब तक आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा और फटाफट से हम यहाँ पे नोट करके लिखेंगे। When the total number of persons is less than A plus B, जब पंक्ति में बैठे कुल व्यक्तियों की संख्या ए तथा बी के योग से कम हो, जब पंक्ति में बैठे कुल व्यक्तियों की संख्या ए तथा बी के योग से कम हो, then the number of persons sitting between A and B. तो ए तथा बी के मध्य बैठे व्यक्तियों की संख्या बराबर होगी, किसके बराबर होगी? तो यहाँ पे हो जाएगा A plus B minus T plus two. यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें मिड वैल्यू की, तो मिड वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी? A plus B minus T plus two के बराबर हो जाएगी। जब पंक्ति में बैठे कुल व्यक्तियों की संख्या क्या होगी? ए तथा बी के योग से कम होगी, तब ए तथा बी के मध्य बैठे व्यक्तियों की संख्या किसके बराबर हो जाएगी? A plus B minus T plus two के बराबर हो जाएगी। ये हो गई बात फॉर्मूले की, और फॉर्मूले से मैं यहाँ कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कराने वाला नहीं हूँ, इसलिए मैं इसको यहाँ पे रिमूव कर रहा हूँ। अब हम लोग आ जाते हैं स्ट्रक्चर पे। टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स कितने दिया हुआ है? थर्टी फोर, यानी कि चौंतीस व्यक्ति यहाँ पे आपको कुल व्यक्तियों की संख्या दी गई है। बोला है position of A is twenty fourth from the left. A की पोजीशन बाएँ छोर से कितनी दी हुई है? चौबीसवां। ये हो गया आपका ए। अब बताओ ए की पोजीशन चौबीसवीं दी गई है और कुल व्यक्ति कितने थे? तो कुल व्यक्ति थे यहाँ पे चौंतीस, यानी कि ए के बाद अगर हम बात करें कितने व्यक्ति बचेंगे, तो ए के बाद बताओ केवल और केवल दस व्यक्ति बचेंगे कि नहीं बचेंगे? ए के बाद बैठे व्यक्तियों की संख्या दस होगी कि नहीं होगी? क्लियर। इसके बाद अगर मैं बात करूँ बी की पोजीशन की, तो यहाँ पे दिया गया है बी की पोजीशन आपको यहाँ पे दाहिनी छोर से दी गई है अट्ठारहवीं। बी की पोजीशन दाहिने छोर से दी गई अट्ठारहवीं, तो इसका मतलब यहाँ पे दस व्यक्ति हैं, फिर आएगा ग्यारहवां व्यक्ति कौन? ए, और उसके बाद आएगा किसका नंबर? बी का। तो बी की पोजीशन अगर अट्ठारहवीं, तो देखो ये हो गया दस, ये हो गया ग्यारह, ग्यारह के बाद कितने और व्यक्ति होंगे? तो ग्यारह के बाद होंगे आपके यहाँ पे छह व्यक्ति और, यानी कि ग्यारह छह हो जाएगा सत्रह, फिर आएगा किसका नंबर? बी का नंबर आएगा, तो बी हो जाएगा अट्ठारहवां। तो यहाँ से भी आप आंसर निकाल सकते थे छह। दूसरे तरीके की भी बात कर लेते हैं, तो यहाँ पे अगर हम बात करें पोजीशन ऑफ बी कितनी दी है, एटीन्थ दी गई है, तो ये तो हमें समझ में आ गया कि बी क्या हो जाएगा, ओवरलैप करके आएगा to the left of A, यानी कि ए के बाईं ओर, और इसको अगर हम मान लें बी और इसकी पोजीशन दी गई है अट्ठारह, तो कुल व्यक्ति थे चौंतीस, यहाँ तक हमारे इसकी पोजीशन हो गई कितनी, अट्ठारह हो गई, यानी कि इसके बाद कितने व्यक्ति बचे होंगे, तो इसके बाद बचे होंगे डेफिनेटली आपके कितने व्यक्ति, सोलह व्यक्ति। यानी कि बी के बाद कितने व्यक्ति बचेंगे, तो बी के बाद बचेंगे सोलह व्यक्ति। ये थी पोजीशन राइट से और ये थी पोजीशन लेफ्ट से। क्लियर। अब यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट बातें बताऊँगा जो कि आपको आगे बहुत ही हेल्प करने वाले हैं, जो, जो आपके क्वेश्चंस आपके लिए क्या होते हैं, कहीं ना कहीं बहुत डिफिकल्ट होते हैं, उनको भी आप लोग यहाँ पे नोट करके रखेंगे। बिल्कुल डिटेल में आराम से पढ़ा रहा हूँ, कोई ये नहीं कि ये ट्रिक है इसको लिख लो वो लिख लो, ऐसा कुछ नहीं, बिल्कुल आराम से इत्मीनान से पढ़िए। एक बार प्रॉपर नोट्स बनाइए और बार बार आपको वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं, आप उसी नोट्स को क्या करेंगे, रिवाइज कर लेंगे एग्जाम से पहले, तो आपको सारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएँगे। चलिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तरीकों की, तो यहाँ पे हमारे पास वेरियस तरीके निकल के आ चुके हैं क्वेश्चन का आंसर निकालने के लिए। जैसे अगर हम बात करें बी के पहले कितने व्यक्ति थे, 16, और ए के बाद कितने व्यक्ति थे, 10। यानी कि इन 16 व्यक्तियों से अपना कोई लेना देना नहीं और इन 10 व्यक्तियों से कोई लेना देना नहीं। कितने व्यक्तियों से लेना देना नहीं है, तो यहाँ पे निकल के आगे कितने व्यक्ति, 26। अब हमें चाहिए ए और बी के बीच की संख्या, यानी कि ए और बी से भी कोई लेना देना नहीं, तो यहाँ पे दो व्यक्ति और हटा दिए तो कितने हट गए यहाँ पे, 28। टोटल कितना दिया था, टोटल दिया था आपको 34, यहाँ पे 34 में से अगर 28 घटाओगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, 6। बोलो क्लियर। एक तरीका ये हो गया क्वेश्चन का आंसर निकालने का। दूसरे तरीके की बात करें तो यहाँ पे किसी भी एक पर्सन की पोजीशन हम क्या करें, दूसरे एंड से निकालने, यानी कि जिस एंड से दी गई है उसके अपोजिट एंड से हम निकालने किसी भी एक व्यक्ति की पोजीशन, जो कि आप कैसे निकाल सकते थे, जब आपने पहले क्वेश्चन में यानी कि फर्स्ट कॉन्सेप्ट में आपने पढ़ा था कि कुल व्यक्तियों की संख्या आपको दी गई है और एक ही पोजीशन दी गई है आपको किधर से, लेफ्ट एंड से, तो आप क्या कर सकते हैं, एक ही पोजीशन राइट हैंड से निकाल सकते हैं। बताइए निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते? पहले ही हमने क्या किया था, कॉन्सेप्ट में इस चीज़ को पढ़ा था। इन द सेम वे यहाँ पे अगर हम बात करें एक ही पोजीशन अगर हम राइट हैंड से निकाल लेते हैं तो, तो ध्यान दीजिए एक ही पोजीशन लेफ्ट हैंड से दी गई 24, ए के बाद है 10 व्यक्ति, यानी कि राइट हैंड से अगर हम बात करें तो पहले इन 10 व्यक्तियों को गिनेंगे, फिर नंबर आ जाएगा ए का, यानी कि ए का नंबर कितना हो जाएगा, तो ए का नंबर हो जाएगा ग्यारहवां। ग्यारहवां किधर से हो जाएगा, तो हो जाएगा राइट हैंड से, यानी कि ये पोजीशन किधर से आई है, तो ये पोजीशन आई है राइट हैंड से। और बी की पोजीशन हमें किधर से पता है, बी की पोजीशन भी हमें पता है राइट हैंड से। तो यहाँ एक और इंपॉर्टेंट बात, आ, बात आप लोग चाहो तो नोट करके लिख सकते हो कि जब हमें दो व्यक्तियों की पोजीशन एक ही एंड से पता हो, जब भी हमें क्या होगी, दो व्यक्तियों की पोजीशन एक ही एंड से पता होगी, तो दोनों के मध्य जो बैठे व्यक्तियों की संख्या होगी वो क्या होगी, हमेशा दोनों का डिफरेंस माइनस वन। यानी कि अगर मैं बात करूं, हमने कहा ए की पोजीशन लेफ्ट हैंड से कितनी है, 15 है, और बी की पोजीशन लेफ्ट हैंड से कितनी है, 12 है। तो बताओ दोनों के बीच कितने व्यक्ति बैठे होंगे? तो आप में से बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा होगा कितना, 3। ठीक है, चलो हमने कहा इंग्लिश अल्फाबेट में एल की पोजीशन होती कितनी, 12, और ओ की पोजीशन होती कितनी, 15। स्टार्टिंग से मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। तो ये हो गया 12, ये हो गया 15। बताओ दोनों के बीच में कितने लेटर हैं, तो आप कहेंगे 3। तो मैं ये भी जानना चाहूंगा कि वो 3 लेटर कौन कौन से हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आप पाएंगे यहाँ पे केवल और केवल 2 लेटर आएंगे। कौन कौन से आएंगे, एक तो आएगा एम और एक आएगा एन। क्लियर? यानी कि हम बात करें एल और ओ के बीच में आने वाले लेटर्स की संख्या की, तो क्या हो जाएगा, दोनों की प्लेस वैल्यू का difference minus one. In the same way यहाँ पे अगर हम बात करें इसकी पोजीशन है 12, इसकी पोजीशन है 15, तो दोनों का डिफरेंस कितने का आएगा, 3 का आएगा, लेकिन इनके बीच में व्यक्ति कितने होंगे, तो इनके बीच में व्यक्ति होंगे केवल और केवल 2। क्लियर? चलिए इतनी बात क्लियर।
तो मैं अगर यहाँ पे बात करूँ, हमने ए की पोजीशन निकाल ली किधर से राइट हैंड से, और बी की पोजीशन भी हमें पता है किधर से राइट हैंड से, तो दोनों के डिफरेंस की बात करें तो 18 और 11 का डिफरेंस कितने का होगा, 7 का होगा। और यहाँ पे वैल्यू की बात करें तो वैल्यू कितनी आएगी, यहाँ पे बीच में व्यक्तियों की संख्या कितनी आएगी, तो बीच में व्यक्तियों की संख्या आ जाएगी कितनी, 6। ये हो गया आपका तीसरा तरीका, ठीक है। इसी तीसरे तरीके को आप इस तरीके से भी फॉलो कर सकते थे कि आप बी की पोजीशन किधर से निकाल लीजिए, बी की पोजीशन आप निकाल लीजिए लेफ्ट हैंड से। कुल व्यक्तियों की संख्या थी 34, बी की पोजीशन दी गई थी राइट हैंड से 18, यानी कि इसके बाद बच गए कितने व्यक्ति, 16। तो अगर हम बात करें बी की पोजीशन लेफ्ट हैंड से, तो पहले इन 16 व्यक्तियों को गिनेंगे, फिर नंबर आएगा किसका, बी का, यानी कि बी की पोजीशन कितनी हो जाएगी, 17। किधर से 17 हो जाएगी तो बाईं ओर से हो जाएगी 17। और हमें ए की पोजीशन भी किधर से पता है, बाएं छोर से पता है, यानी कि जब दो व्यक्तियों की पोजीशन हमें एक ही एंड से पता है तो उनके बीच बैठे व्यक्तियों की संख्या क्या हो जाएगी, दोनों का डिफरेंस माइनस वन। सत्रह और चौबीस का डिफरेंस कितने का होगा, सात का होगा, दोनों के बीच में व्यक्ति कितने होंगे, छः। यानी कि अगर आप स्ट्रक्चर बना लेते हैं, ठीक है, तो क्वेश्चन कैसा भी हो आप उसको काफ़ी आसानी के साथ क्या करेंगे, हल कर पाएंगे और कहीं ना कहीं उस दिए गए प्रश्न का पूरा पूरा अंक आप ले पाएंगे आपके एग्जाम में। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अब हम लोग इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस की, और हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं कुछ क्वेश्चंस की। चलिए, तो दिया गया है in a row of 33 students Riya is twenty second from the right end, यानी कि कुल व्यक्तियों की संख्या 33 है। रिया की पोजीशन बाएं, दाहिने छोर से कितनी है, 22वीं, और साक्षी की पोजीशन कितनी, 18वीं है। यानी कि कहीं ना कहीं यहाँ पे ओवरलैपिंग का केस बनता हुआ दिखाई दे रहा है। क्लियर। अब हम अगर बात करें यहाँ पे आंसर की, तो देखो इसकी पोजीशन हो गई 22, तो 22 के बाद कितने व्यक्ति बचेंगे, 11 व्यक्ति बचेंगे, यानी कि इसकी पोजीशन कितनी हो जाएगी, 12वीं हो जाएगी। किधर से 12वीं हो जाएगी, तो राइट हैंड से हो जाएगी 12वीं, सॉरी ये राइट से दिया है, लेफ्ट हैंड से कितनी हो जाएगी, 12वीं। देखो ओरली कैसे निकालोगे, पहले ओरली समझ लो। इसकी कुल व्यक्ति कितने हैं, 33, रिया की पोजीशन राइट हैंड से दिया है कितनी, 22। जब आप बाईस, बाईसवां पोजीशन रिया का है तो रिया के बाद कितने व्यक्ति बचेंगे, तो रिया के बाद व्यक्ति बचेंगे 11। और इधर से जब आप काउंटिंग करोगे तो रिया की पोजीशन कितनी आ जाएगी, 12वीं आ जाएगी। 12वीं हो जाएगी रिया की पोजीशन, और यहाँ पे 18वीं हो गई आपकी साक्षी की पोजीशन। दोनों का डिफरेंस ले लोगे कितने का आ जाएगा, 6 आ जाएगा। और दोनों के बीच में अगर बैठे व्यक्तियों की बात करें तो कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा। ये तो हो गया ओरल तरीका करने का, ठीक है। स्ट्रक्चर की बात करें तो देखो कितना हो गया, 33, इधर से आए रिया की पोजीशन हो गई 22, किधर से, राइट से। ऑब्वियस सी बात है, इसके बाद कितने व्यक्ति बचेंगे, 11 व्यक्ति बचेंगे। यानी कि लेफ्ट से अगर हम बात करें रिया की पोजीशन की तो कितनी हो जाएगी बताओ, तो लेफ्ट से बात करें तो इसकी पोजीशन हो जाएगी 12वीं। और लेफ्ट से आपको साक्षी की पोजीशन दी गई कितनी, 18वीं। जब एक ही एंड से दो व्यक्तियों की पोजीशन पता हो तो ये हो गई 12, ये हो गई 18, यानी कि 12 और बीच में 5 व्यक्ति हो जाएंगे तो हो जाएंगे 17, और फिर नंबर आ जाएगा किसका, साक्षी का 18, यानी कि बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी, 5। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की।
अगले अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं तो बोला गया है in a row of 25 students P is ninth from the right and Q is seventh from the left, यानी कि इस बार कुल व्यक्तियों की संख्या क्या है, ज्यादा है ए और बी के योग से, यानी कि दोनों पर्सन की पोजीशन से, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली क्या कर लेना था, 25 में से जब हम 9 घटाएंगे तो बताओ कितने लोग बच जाएंगे, तो यहाँ पे बच जाएंगे आपके 16। और 16 में से कितने और लेने थे, 16 में से 7 और लेने थे, तो 16 में से 7 और ले लोगे तो कितने बच जाएंगे बताओ, 9। आंसर क्या हो जाएगा, 9। अब हम बात कर लेते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की, जहां पे आपको सबसे ज्यादा क्या होती है, कंफ्यूजन होती है, जहां पे आप सबसे ज्यादा स्ट्रगल करते हो। क्लियर? और इसको बिल्कुल आसानी से समझेंगे और इसके बाद जो भी आपके टाइप्स ऑफ क्वेश्चन आएंगे उन सभी को हम लोग क्या करेंगे, बिल्कुल चुटकियों में ओरली क्या करेंगे, हल करेंगे। और यहाँ पे मैं आपको ओरली क्वेश्चंस को सॉल्व करना भी सिखाऊंगा और जब हम लोग क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे कॉन्सेप्ट्स को खत्म करने के बाद, तो क्वेश्चंस को ओरली भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए एक बार पेशेंस के साथ, ठीक है, एक बार हौसले के साथ क्या करिए, कॉन्सेप्ट को ज़रूर सीखिए, ठीक है। कई बार आपको लग सकता है टिपिकल, लेकिन स्ट्रक्चर अगर आप ड्रॉ करेंगे तो आपको सारी चीज़ें बिल्कुल आसानी से समझ में आएंगी, क्योंकि फॉर्मूले कई कई जगह आपके फेल होंगे, कहाँ कहाँ फेल होंगे उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो बोला गया है in a row of persons position of X is twenty first from the left end and position of Y is fifteenth from the right end, यानी कि पंक्ति में एक्स की स्थिति बाएं छोर से कितनी है, इक्कीसवीं है, और वाई की स्थिति दाहिने छोर से कितनी है, पंद्रहवीं है। यदि एक्स और वाई के बीच पांच व्यक्ति बैठे हैं तो कुल कितने व्यक्ति हैं, यानी कि कहीं ना कहीं जो आपने प्रीवियस क्वेश्चन सॉल्व करे थे वहां पे आपको क्या दिया गया था, वहां पे आपको टोटल दिया गया था, बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या निकालनी थी, और इस बार आपको क्या दिया गया, बीच में बैठे व्यक्तियों की संख्या दी है और आपको टोटल निकालना है। फर्क क्या है कि ऐसी कंडीशन में यहाँ पे दो केसेस आपके बनते हैं, दो केसेस कहाँ तक आपको वैलिड होते हुए दिखाई देंगे उसके बारे में भी हम बात करेंगे कि कहाँ तक अगर आपसे क्वेश्चन पूछा गया तो दो केसेस बनेंगे। फॉर्मूले क्या है, फॉर्मूले कहाँ पे फेल होते हैं उसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। चलिए, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं पूछे गए प्रश्न की, फॉर्मूले पे भी हम लोग आएंगे। एक्स की पोजीशन कितनी है, twenty first from the left, यानी कि बाएं छोर से कितनी है, इक्कीसवीं, किसकी पोजीशन, एक्स की। फिर आपको वाई की पोजीशन दिया गया fifteenth from the right, right end से ये हो गया आपका वाई, ये हो गया आपका फिफ्टींथ, और बीच में बैठे हैं कितने व्यक्ति, तो बीच में बैठे हैं पांच व्यक्ति। तो एक तो तरीका ये हो गया इस स्ट्रक्चर को बनाने का। दूसरा, इस स्ट्रक्चर को हम कैसे ड्रॉ कर सकते थे, तो ये हो गया आपका कौन, एक्स, किधर से, लेफ्ट हैंड से, पोजीशन कितनी, ट्वेंटी फर्स्ट, और इधर से आए तो ये हो गया आपका कौन, वाई, पोजीशन कितनी, फिफ्टींथ।
बीच में कितने व्यक्ति? पाँच व्यक्ति, ठीक है। अब हम सीखेंगे, अगर इतना हमें समझ में आ गया तो क्या हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करके यहाँ पे आंसर निकाल सकते थे? पहली बात तो ये। दूसरी बात, मैंने कहा ना इनिशियली मैंने आपको क्वेश्चन को शुरू करने से पहले, या अगर हम बात करें टाइप वन और टाइप टू में हमने, यानी कॉन्सेप्ट वन कॉन्सेप्ट टू में जो भी हमने सीखा, उन्हीं का यूज़ करके हम यहाँ पे आंसर निकालेंगे। फिर अगले जब हम कॉन्सेप्ट में आएंगे तो यानी कि इन कॉन्सेप्ट्स का यूज़ करके हम अगले कॉन्सेप्ट्स को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। चलिए पहले हम आ जाते हैं यहाँ पे, अगर स्ट्रक्चर आपने इस तरीके से बना लिया तो क्या आप इस क्वेश्चन का आंसर निकाल पाएंगे या नहीं। तो समझिए, यहाँ पे अगर मैं बात करूं x की, यहाँ पे अगर मैं बात करूं x की, तो x की पोजीशन हो गई 21। 21 के बाद कितने व्यक्ति मिले, तो 21 के बाद मिल गए आपको पाँच व्यक्ति, यानी कि 21 पाँच कितना हो गया 26। और 26 के बाद कितने व्यक्ति मिले, तो 26 के बाद मिल गए 15 व्यक्ति, यानी कि सबको आपको यहाँ पे क्या कर देना था, ऐड कर देना था। एक आंसर आपका हो सकता है 41, यानी कि पंक्ति में 41 लोग हो सकते हैं, 41 पर्सन हो सकते हैं। बिल्कुल आपकी दी गई कंडीशन को ये क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। दूसरी प्रॉब्लम आती है ओवरलैपिंग के केस में, ठीक है। ओवरलैपिंग के केस की अगर मैं बात करूं तो बताइए, यहाँ पे सभी लोगों को कमेंट करके बताना है। अगर मैं यहाँ पे पूछूं y is sitting sixth to the left of x, तो क्या ये बात सही है कि गलत? अगर हम बोल रहे हैं कि y x के बाईं ओर छठवें स्थान पर बैठा है, तो ये बात सही है कि गलत है, फटाफट से कमेंट करके बताइए। और दूसरी बात आपको ये बतानी है कि x की पोजीशन अगर हमें बाईं छोर से पता है और y की पोजीशन x के रेस्पेक्ट में कितनी है, छठवीं है, तो y की पोजीशन हम बाएं छोर से निकाल सकते हैं कि नहीं, दूसरी बात ये आपको बताना है। यानी कि जब हमने पढ़ा था सबसे पहले लेफ्ट से लेफ्ट अगर हम जाते हैं तो वैल्यू क्या होती है, माइनस होती है, और आंसर किस एंड से आता है, लेफ्ट एंड से आता है। तो यहाँ पे x की पोजीशन हमें लेफ्ट हैंड से पता है और y कहाँ है, उसके लेफ्ट में है, किस पोजीशन पे है, तो सिक्स्थ पोजीशन पे है। यानी कि इक्कीसवां ये था, तो यहाँ पे पांच लोग थे, एक दो तीन चार पाँच, तो ये हो जाएगा बीसवां, ये हो जाएगा उन्नीसवां, अट्ठारहवां, सत्रहवां, सोलहवां, और ये कितना हो जाएगा पंद्रहवां। यानी कि हमें ये काउंटिंग करने की ज़रूरत नहीं थी, हमें पता था अगर y क्या है, सिक्स्थ पोजीशन पे है to the left of x, यानी कि y की पोजीशन क्या हो जाएगी, x के रेस्पेक्ट में छः कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि x की पोजीशन भी किधर से दी गई थी, लेफ्ट से दी गई थी। और जब हम छः घटाएंगे इक्कीस में से तो कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा, और वो क्या होगी, y की पोजीशन होगी, किधर से होगी, तो हो जाएगी लेफ्ट हैंड से। इतनी बात क्लियर, ठीक है। यानी कि y का स्थान किधर से मिल गया हमें, बाएं छोर से मिल गया। और अगर मैं बात करूं y की टोटल नंबर ऑफ पर्सन की, तो मैंने आपको कहा था क्वेश्चन कोई भी हो, टाइप कोई भी हो, कॉन्सेप्ट कोई भी हो, अगर किसी व्यक्ति की पोजीशन आप क्या करते हैं, दोनों छोर से निकाल लेते हैं, Y की पोजीशन हमें किधर से पता चल गई बताओ? लेफ्ट से पता चल गई और राइट से आपको दी गई थी। तो क्या आप कुल व्यक्तियों की संख्या यहाँ पे नहीं निकाल पाएंगे? तो कुल व्यक्तियों की संख्या आप आसानी से निकाल पाएंगे, यानी कि कुल व्यक्तियों की संख्या की बात करें तो इसके उधर हो जाएंगे चौदह व्यक्ति, इसके इधर हो जाएंगे चौदह व्यक्ति, अट्ठाईस और एक बंदा हो जाएगा वाई, यानी कि कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी? उनतीस हो जाएगी। यानी कि न्यूनतम कितने व्यक्ति हो सकते हैं? न्यूनतम हो सकते हैं उनतीस व्यक्ति, अधिकतम हो सकते हैं इकतालीस व्यक्ति। यानी कि अगर आपको क्वेश्चन में पूछेगा how many minimum number of persons can be there, तो आंसर आप ये करोगे। अगर यहाँ पे मिनिमम वर्ड का यूज नहीं किया गया तो आप आंसर क्या करोगे? आइदर 41 और 29, या तो क्या होगा इकतालीस लोग होंगे या तो उनतीस लोग होंगे। इसी का अगर हम दूसरे तरीके की बात करें, ये वाला तो आपको निकाल लोगे, इसमें कोई कठिनाई नहीं होगी, यानी कि आपको क्या कर देना था, सबको जोड़ देना था। क्लियर? इसी के अगर हम दूसरे तरीके की बात करें तो आपको क्या करना था, आपको x की पोजीशन निकाल लेनी थी राइट हैंड से। कैसे निकाल लेते? Y की पोजीशन दिया है दाहिनी छोर से और x कहाँ बैठा है, उसके दाईं ओर बैठा है। तो बताओ हम x को बोल सकते हैं x is sitting sixth to the right of y, यानी कि x y के दाहिनी ओर छठवें स्थान पर है। क्या हम आ, x y के दाहिनी ओर छठवें स्थान पर है, ये हम बोल सकते हैं। और अगर ऐसा हम बोल पा रहे हैं तो बताओ x की पोजीशन राइट हैंड से कितनी हो जाएगी, फटाफट से कमेंट करके बताइए। X की पोजीशन दाहिने छोर से कितनी हो जाएगी? अगर ये पंद्रहवां है, ये इसके छठवीं छठवें स्थान पर है दाहिनी ओर, तो यानी कि इसकी पोजीशन कितनी हो जाएगी, नाइन्थ हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? किधर से हो जाएगी नाइन्थ? तो राइट से हो जाएगी, यानी कि लेफ्ट से हो गया इक्कीस, राइट से हो गया नाइन्थ, दोनों का सम करेंगे तो हो गया तीस, माइनस वन कर देंगे तो कितना आ जाएगा उनतीस। यानी कि ये बताओ आंसर निकाल पाएंगे कि नहीं निकाल पाएंगे? ठीक है, ये तो हो गया स्ट्रक्चर से आंसर निकालना। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे दूसरे तरीके की और बात कर लेते हैं फॉर्मूले की। तो प्रीवियस क्वेश्चन में हमने फॉर्मूला क्या देखा था, mid value equals to minimum value की बात बता रहा हूं, ओवरलैपिंग का केस बता रहा हूं। मिड वैल्यू इक्वल्स टू क्या हो गया था, A plus B minus T plus two, यानी कि ये था आपका जब मिड वैल्यू निकालनी थी। लेकिन इस बार अपने को क्या निकालना है, टोटल निकालना है। तो टोटल को हम क्या करेंगे, इधर ले आ देंगे, तो बताओ total equals to A plus B minus mid plus two. बताओ ये फॉर्मूला बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? क्लियर। अब यहाँ पे अगर हम टोटल की बात करें, टोटल हमें निकालना है। ए की बात करें तो ए की पोजीशन कितना दिया गया आपको, ट्वेंटी फर्स्ट। बी की पोजीशन कितना दिया गया, तो बी की पोजीशन आपको दिया गया था यहाँ पे फिफ्टींथ। फिर अगर हम बात करें यहाँ पे माइनस करना है, इसके बाद अगर मैं बात करूं मिड वैल्यू की, तो मिड वैल्यू कितनी दी गई थी, पाँच प्लस दो। तो इन सबको अगर हम जोड़ेंगे तो कितना हो गया बताओ, इक्कीस और पंद्रह कितना हो गया, छत्तीस। छत्तीस में से कितना घटा देना था अपने को, सात घटा देना था। तो बताओ वैल्यू कितनी आ जाएगी, उनतीस, जो कि किसकी वैल्यू होगी, टोटल की होगी। तो अगर आप फॉर्मूले से जाएंगे तो पहली बात ये कि एग्जाम में आपको फॉर्मूला याद नहीं रहने वाला है, ठीक है। दूसरी चीज़ टाइम भी आपका लगेगा और फॉर्मूला आपका फेल होता हुआ भी दिखाई देगा। फॉर्मूला फेल कहाँ होगा उसके बारे में हम यहाँ पे बात कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, फॉर्मूला कहाँ तक वैलिड है और इसका दूसरा अप्रोच क्या है इस क्वेश्चन को बनाने का। फॉर्मूले की बात करें तो फॉर्मूला क्या निकल करके आया था, T equals to A plus B minus mid plus two, ये था आपका फॉर्मूला। अब हम बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन की। हमने कहा व्यक्तियों की एक पंक्ति में ए का स्थान बाएं छोर से कितना है। हमने कहा व्यक्तियों की एक पंक्ति में ए का स्थान बाएं छोर से, मैं इन शॉर्ट क्वेश्चन लिख रहा हूं, बाएं छोर से कितना है, बारहवां है। और बी का स्थान दाहिने छोर से कितना है, बी का स्थान दाहिने छोर से हमने कहा कितना है, छठवां है। और हमने कहा दोनों के मध्य कितने व्यक्ति बैठे हैं, दोनों के मध्य कितने व्यक्ति बैठे हैं, तो मिड में दोनों के बैठे हैं पांच व्यक्ति। अब आपको बताना है यहाँ पे मिनिमम कितने पर्सन बैठ सकते हैं, न्यूनतम व्यक्तियों की संख्या कितनी हो सकती है, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आया। एक्स की पोजीशन हमने कहा, एक्स ले लो या ए ले लो, चलो ए की पोजीशन हमने कहा बाएं छोर से कितनी है, बारहवीं है। बी की पोजीशन हमने कहा दाहिने छोर से कितनी है, छठवीं है। और दोनों के बीच में बैठे हैं पांच व्यक्ति। अगर यहाँ पे आप फॉर्मूले से जाते हैं तो देखिए यहाँ पे आप क्या गलती करेंगे। सबसे पहले अगर हम फॉर्मूले से यहाँ पे आंसर निकालें तो टोटल हमें निकालना है, टोटल हमें निकालना है। ए की पोजीशन कितनी हो गई, ए की पोजीशन हो गई बारह, बी की पोजीशन हो गई कितनी, छः, और माइनस क्या करना है, मिड वैल्यू कितनी है पाँच, और प्लस क्या करेंगे दो। क्लियर। तो यहाँ पे देखेंगे तो कितना आ जाएगा अट्ठारह, और अट्ठारह में से कितना घटाएंगे हम, सात घटाएंगे, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे टोटल की तो टोटल कितना निकल करके आ रहा है ग्यारह। टोटल कितना निकल करके आ रहा है ग्यारह, और एक ऑप्शन भी आपको दिया होगा और आप क्या करेंगे आंसर मार्क करके चले आएंगे ग्यारह। समझिए, अगर आपने गलती से ग्यारह आंसर मार्क कर दिया तो वो आपका करेक्ट आंसर नहीं होगा, क्योंकि मैंने पहले ही आपको क्या बताया था, one person equals to one position. और ध्यान दीजिए पहली ही लाइन में आपको दिया गया position of A is twelfth from the left hand, यानी कि ए की पोजीशन बाएं छोर से कितनी है, बारहवीं है, यानी कि यहाँ पे अगर बारहवीं पोजीशन ए की है तो डेफिनेटली बारह व्यक्ति तो यहाँ पे आपको पंक्ति में मिलेंगे ही मिलेंगे। तो बताइए कुल व्यक्तियों की संख्या क्या कभी ग्यारह हो सकती है? तो आप कहोगे अगर ए की पोजीशन बारहवीं है तो पंक्ति में कभी भी बारह से कम व्यक्ति तो हो ही नहीं सकते, यानी कि एटलीस्ट ट्वेल्व परसेंट तो होंगे ही होंगे, ठीक है ना। इसलिए बोल रहा हूँ फॉर्मूले पे डिपेंडेंट मत रहो, फॉर्मूला आपका क्या होता है बहुत सारी जगहों पे फेल होता है। अब ये फॉर्मूला फेल क्यों हुआ इसके बारे में भी हम जानेंगे और ओरली कैसे आंसर निकालना है इसको भी हम लोग यहाँ पे सीखने वाले हैं। चलिए तो इसको मैं अभी रिमूव कर रहा हूँ, फॉर्मूला आपको अप्लाई नहीं करना है, प्रैक्टिकल इसको समझते हैं। सबसे पहले ये जानते हैं कि फॉर्मूला फेल हुआ तो क्यों हुआ। हमने कहा ए की पोजीशन कितनी है, बाएं छोर से दसवीं है। हमने कहा ए की पोजीशन बाएं छोर से कितनी है, दसवीं है। और हमने कहा बी की पोजीशन दाहिने छोर से कितनी है, तो हमने कहा बी की पोजीशन दाहिने छोर से कितनी है, पांचवी है, ठीक है। हमने कहा बी की पोजीशन दाहिने छोर से पांचवी है। अब आपको बताना है कि अगर हम इन दोनों को ओवरलैप करके बनाएं स्ट्रक्चर तो ए और बी के बीच में मैक्सिमम कितने बंदे बैठा सकते हैं, ठीक है। आपको बताना ए और बी के बीच में हम अधिकतम कितने व्यक्ति बैठा सकते हैं जब बी की पोजीशन कितनी दी हुई हो, बी की पोजीशन दी गई हो आपको फिफ्थ फ्रॉम the right, तो आप बताइए ए और बी के बीच मैक्सिमम कितने व्यक्ति बैठा सकते हैं। तो आप कहोगे कि सर हम इसी को क्या मान लेंगे, हम इसी को मान लेंगे एक्सट्रीम एंड, यानी कि इसके बाद कोई व्यक्ति है ही नहीं, हम ऐसा कंसीडर कर लेंगे। तो दाहिने छोर से पहला व्यक्ति हो जाएगा ए, दूसरा व्यक्ति हो गया ये, ये हो गया तीसरा व्यक्ति, ये हो गया चौथा व्यक्ति, फिर नंबर आ गया किसका, बी का। यानी कि अगर हम इसी को क्या मान लें, एक्सट्रीम एंड मान लें, अंतिम छोर मान लें, और इसको हम पहला व्यक्ति मान लें दाहिने छोर से, तो ऑब्वियस सी बात है ये हो जाएगा दूसरा व्यक्ति, ये हो जाएगा तीसरा व्यक्ति, ये हो जाएगा चौथा व्यक्ति, फिर नंबर आ जाएगा किसका, बी का। यानी कि हम देख रहे हैं कि जब बी की पोजीशन पांचवी थी तो हम इन दोनों के बीच मैक्सिमम कितने परसेंट बिठा पाए, तो हम इन दोनों के बीच मैक्सिमम बैठा पाए पाँच माइनस दो, यानी कि तीन व्यक्तियों को बैठा पाए। और ये कब संभव हुआ, जब हमने ए को ही क्या मान लिया, अंतिम छोर, यानी कि हमने ए को ही मान लिया अंतिम छोर, यानी कि कुल व्यक्तियों की संख्या हमने कितनी मान ली, दस। अब आप कहोगे नहीं, हमें क्या करना था, ये हो गया ए, आप कहोगे यहाँ पे पहला व्यक्ति ले लीजिए, चलो भाई यहाँ पे पहला व्यक्ति ले लेते हैं। ए की पोजीशन कितनी थी बताओ, दसवीं थी। आपने कहा ए के बाद एक व्यक्ति और ले लीजिए और यहाँ से गिनती शुरू करिए। हमने कहा चलो ठीक है, तो दाहिने छोर से पहला व्यक्ति हो गया ये, दूसरा व्यक्ति हो गया ए, ये हो गया तीसरा व्यक्ति, ये हो गया चौथा व्यक्ति, और ये हो गया कौन, बी। अभी यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो बताओ दोनों के बीच में कितने व्यक्ति मैक्सिमम बैठा पाए, तो दोनों के बीच में मैक्सिमम व्यक्ति बैठा पाए कितने, दो। क्लियर। लेकिन इस बार अगर हम टोटल की बात करें तो टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने हो गए, ग्यारह। तो मैक्सिमम हम बैठा कितने सकते थे, बैठा सकते थे तीन। उस केस में हमें यही क्या मिलता, टोटल नंबर ऑफ पर्सन मिलता। लेकिन जैसे हमने क्या किया, तीन में से एक घटाया, यानी कि टोटल में क्या हो गया, एक जुड़ गया। अगर आप क्या करते, ये हो गया ए। अब आप कहोगे शुरुआत आप यहाँ से करिए, तो ये हो गया कौन, ये ए की पोजीशन थी दसवीं, ये हो गया राइट हैंड से पहला व्यक्ति, ये हो गया दूसरा व्यक्ति, ये हो गया तीसरा व्यक्ति, ये हो गया चौथा व्यक्ति और ये हो गया कौन, बी। तो बताओ दोनों के बीच इस बार कितने व्यक्ति बैठाए, तो दोनों के बार, दोनों के बीच में इस बार हमने बैठाए कितने व्यक्ति, एक व्यक्ति। और कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी हो गई, तो कुल व्यक्तियों की संख्या हो गई बारह। यानी कि ध्यान दीजिए, जब भी हम ओवरलैपिंग का केस बनाएंगे तो हम ए और बी के मध्य मैक्सिमम कितने नंबर ऑफ पर्सन बैठा सकते हैं, तो जो छोटी वाली वैल्यू है ना उससे दो कम, ठीक है। अगर हमने उससे दो कम बैठा लिया, यानी कि इसकी पोजीशन पाँच थी तो पाँच से दो कम कितने हो जाएंगे, तीन हो जाएंगे। यानी कि अगर हमने तीन व्यक्ति बैठा दिए तो उस केस में टोटल आपका यही हो जाएगा, टोटल आपका इसी की पोजीशन हो जाएगी। ऐसा तब संभव होगा जब आप इसी को क्या मान लोगे, एक्सट्रीम एंड मान लोगे। इसी प्रकार अगर हम क्वेश्चन की बात करें, एक्स की पोजीशन थी इक्कीस और वाई की पोजीशन थी पंद्रह, तो दोनों के बीच हम मैक्सिमम कितने व्यक्ति बैठा सकते थे, तो मैक्सिमम बैठा सकते थे तेरह व्यक्ति, यानी कि छोटी वाली वैल्यू से दो कम। उस केस में क्या करना पड़ता, हमें एक्स को ही क्या मानना पड़ता, एक्सट्रीम एंड, यानी कि इसके बाद कोई भी व्यक्ति नहीं होता। जब हम दोनों के बीच में कितने व्यक्ति बैठाते, तेरह व्यक्ति बैठा लेते। लेकिन हमने बैठाए कितने, हमने बैठाए केवल पांच व्यक्ति, यानी कि तेरह में से हमने पांच व्यक्ति बैठाए। इट मीन्स क्या करोगे आप, आठ व्यक्तियों को बाहर भेज दोगे, और आठ व्यक्तियों को बाहर भेजोगे तो इक्कीस प्लस कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, यानी कि मिनिमम वैल्यू कितनी बन जाएगी, उनतीस बन जाएगी। क्लियर। इसी को आप देख सकते थे अगले इस वाले क्वेश्चन में जो हम लोगों ने सॉल्व किया था। अगर इस तैंतीस को आप भूल जाइए तो हमने कहा रिया की पोजीशन बाईस है और साक्षी की पोजीशन अट्ठारह है, ठीक है। दोनों के बीच में कितने व्यक्ति बैठे हैं, तो दोनों के बीच में बैठे हैं यहाँ पे, अच्छा आपको बताना था दोनों के बीच में व्यक्तियों की संख्या कितनी, ठीक है। तो अगर हम बात करें ओवरलैपिंग का केस, इसको हम बनाते, अगर हम बात करें इसको हम क्या करते, ओवरलैपिंग का केस बनाते, तो बताओ दोनों के बीच में हम मैक्सिमम कितने व्यक्ति बैठा सकते थे, दोनों के बीच में हम मैक्सिमम व्यक्ति बैठा सकते थे सोलह, और टोटल क्या मिल जाता हमें, बाईस मिल जाता। दोनों के बीच में हम कितने व्यक्ति बैठा सकते थे, सोलह, और टोटल क्या मिल जाता हमें, बाईस। लेकिन टोटल दिया गया है कितना, तैंतीस, यानी कि ग्यारह आपको अधिक दिया गया। इट मीन्स हमने क्या किया, सोलह में से ग्यारह व्यक्तियों को बाहर कर दिया, तो बचे कितने, बचे यहाँ पे पांच व्यक्ति, बचे यहाँ पे पांच व्यक्ति। यानी कि इस प्रकार से इस क्वेश्चन का भी आप आंसर निकाल सकते थे। चलिए हम लोग आ, आ जाते हैं टाइप थ्री के क्वेश्चन की प्रैक्टिस पे। चलिए अब यहाँ पे अगर मैं बात करूं क्वेश्चन की, तो बोला है in a row of person position of A sixteen from the left end and position of B fourteen from the right end. If there are eleven person sitting between A and B then find how many total number of persons are there sitting in the row. यानी कि मैंने कहा यहाँ पे एक क्या बनेगा, मैक्सिमम का केस बनेगा, एक क्या बनेगा, मिनिमम का केस बनेगा। मैक्सिमम के केस की अगर मैं बात करूं तो सोलह, ग्यारह और चौदह सबको क्या करोगे, जोड़ दोगे। और मिनिमम की केस की बात करें तो अगर आपको छोटी वाली वैल्यू से एटलीस्ट दो कम दिखाई दे रहा है तब तो यहाँ पे ओवरलैपिंग का केस बनेगा, अदरवाइज ओवरलैपिंग का केस नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा वो भी मैंने आपको बाकायदे समझा दिया। तो यहाँ पे देखो छोटी वाली वैल्यू है 14, यानी कि इससे दो कम की बात करें तो 12 और 12 से यहाँ पे वैल्यू क्या है, कम है, और 12 से कम है इट मीन्स यहाँ पे ओवरलैपिंग का केस बनेगा। तो यहाँ पे बताओ हम दोनों के बीच में मैक्सिमम कितने व्यक्ति बैठा सकते हैं, तो दोनों के बीच में हम बैठा सकते हैं 12 व्यक्ति। अगर हम 12 व्यक्तियों को बैठाते तो आंसर हमें क्या मिल जाता, 16 मिल जाता। लेकिन बैठाए कितने हमने, 11, यानी कि एक को हमने क्या भेज दिया, बाहर भेज दिया, तो मिनिमम वैल्यू कितनी हो जाएगी, 17 हो जाएगी। और मैक्सिमम वैल्यू की बात करें तो 16 प्लस कितना हो जाएगा, 11 हो जाएगा 27, 27 4 31 10 41, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा 41 और 17। बात कर लेते हैं इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की। तो यहाँ पे दिया गया Rohan is tenth from the left end and Preeti is eighteenth from the right end and five persons are there sitting between Rohan and Preeti, what is the total number of person. यानी कि यहाँ पे दो आपके आंसर्स हो सकते हैं। अगर यहाँ पे हम बात करें प्रायोरिटी की, तो प्रायोरिटी आप किसको दोगे, सी एन डी, यानी कि निर्धारित नहीं किया जा सकता, यानी कि एक मिनिमम वैल्यू भी हो सकती है, एक मैक्सिमम वैल्यू भी हो सकती है। मिनिमम वैल्यू की बात करें यहाँ पे तो 10 और 18 मैक्सिमम बैठा सकते हैं, कितने व्यक्ति, 8 व्यक्ति। उस केस में आंसर कितना मिलता, 18 मिलता, लेकिन बैठाने कितने हैं, 5, यानी कि 3 व्यक्तियों को बाहर भेजोगे तो एक तो ऑप्शन हो सकता था 21, और एक में सबको जोड़ दोगे तो 18 5 23 10 33, यानी कि एक हो सकता था 33। तो हम बता नहीं सकते कि 18 व्यक्ति बैठे हैं कि 33 व्यक्ति बैठे हैं पंक्ति में। क्लियर? चलिए बात कर लेते हैं आज के सेशन के लास्ट क्वेश्चन की, और इसके बाद हम लोग सीखेंगे कॉन्सेप्ट 4, कॉन्सेप्ट 5 और कॉन्सेप्ट 6। ठीक है, यानी कि अगर मैं बात करूं ये बिल्कुल बेसिक है आपका order and ranking का, इसको अगर आपने सीख लिया फिर आप कोई भी एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं, चाहे वो आपका बैंकिंग हो, एसएससी हो, स्टेट लेवल एग्जाम हो, या फिर आप किसी भी सीरीज का क्वेश्चन बना रहे हैं, जैसे मैंने बताया अल्फाबेटिकल एंड मिसलेनियस सीरीज, जब आपको पोजीशन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आप बना रहे हैं आप आसानी से क्या कर पाएंगे, हल कर पाएंगे। साथ ही साथ आप स्ट्रक्चर ड्रॉ करने का सेंस भी बहुत ही बेहतर तरीके से डेवलप कर पाएंगे, जिससे आपको डिफिकल्ट लगने वाले पजल और सिटिंग अरेंजमेंट आसानी से हल होते हुए दिखाई देंगे। चलिए, in a row P is twentieth from the left end, यानी कि पोजीशन पी की कितनी है, 20वीं है, और क्यू की पोजीशन कितनी है, 18वीं है। From the right 15 person are sitting between P and Q, what is the total number of person. ठीक है, तो हमें पता है यहाँ पे दो वैल्यू निकलेगी और दो वैल्यू के साथ एक ही ऑप्शन दिया है। ठीक है, तो आप इसको आंसर भी मार्क कर सकते थे, जैसा कि नन ऑफ दीज और सी एन डी नहीं है। अब इसको मैं वेरीफाई भी करा देता हूँ, हम लोग वेरीफाई कर लेते हैं। तो बताओ मैक्सिमम कितने परसेंट बैठा सकते थे दोनों के बीच में, तो आप कहोगे 16। उस केस में टोटल कितना मिलता, तो मिलता 20। बैठाए कितने हमने, 15, यानी कि एक जुड़ जाएगा, तो मिनिमम वैल्यू कितनी हो जाएगी, 21। ठीक है, मिनिमम वैल्यू कितनी हो जाएगी, 21। मैक्सिमम की बात करें तो क्या कर देना था, 20 प्लस 18 यानी कि 38 प्लस 15 यानी कि 53, जो कि आपको दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर डी में। क्लियर? तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Thank you.